आज का मुद्दा यह है कि राहुल गांधी की Bharat Jodo Yatra की Banswara से Rajasthan में एंट्री हुई। आदिवासी बहुल क्षेत्र में सभा करके कांग्रेस ने देश भर के आदिवासियों को लोकसभा चुनाव से पहले सियासी मैसेज दिया है। राहुल गांधी ने कहा, राम मंदिर उद्घाटन में राष्ट्रपति का चेहरा नहीं दिखा। यहाँ पर आदिवासी वर्ग है, राष्ट्रपति भी आदिवासी हैं। राम मंदिर का उद्घाटन हुआ लेकिन टीवी पर उनका चेहरा नहीं दिखा क्योंकि वो आदिवासी हैं। वो राष्ट्रपति हैं और सीधा मैसेज दिया गया कि आप कुछ भी हैं, आप आदिवासी हैं तो आप अंदर नहीं आ सकते। राहुल ने कहा कि किसानों ने अपनी बात रखी और हमने अपने घोषणा पत्र में क्रांतिकारी काम किए हैं। पहली बार उन्हें लीगल एमएसपी मिलना चाहिए। जो किसान दिल्ली की ओर जा रहे हैं उनकी मांग हमने घोषणा पत्र में पूरी कर दी है। जाति जनगणना को लेकर राहुल गांधी ने कहा, हम हिंदुस्तान की संस्थाओं, बजट और धन को देखें तो गरीब और Dalit वर्ग के लोगों की भागीदारी कम है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि बहुत बड़ा राम मंदिर बनाया, इतने बड़े मंदिर में आदिवासी और राष्ट्र के अध्यक्ष को नहीं बुलाया। साथ ही ढेर सारी घोषणाएं की गई है जिसमें कि कई तरह की बातें जो है कांग्रेस ने कहा है। तो ये Banswara जो इलाका है ये आदिवासी बहुल इलाका है और निश्चित रूप से कांग्रेस के तरफ से राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के अध्यक्ष है, दोनों ने और जो भी वक्ता थे वहाँ पे उन सभी ने आदिवासियों के मुद्दों को सामने रखा है। तो आज हम इसी बात पर चर्चा करेंगे। bjp ने भी इस चीज़ को देखते हुए निशाना साधा और एक बड़े कांग्रेस नेता को अपने पाले में कर लिया है। तो निश्चित रूप से यहाँ पे लड़ाई जो है आदिवासी वोट को लेकर के रहेगी। तो सीधे चलते हैं हमारे सहयोगी के पास, सुभाष मेहता हैं जो कि हमारे सहयोगी है Banswara से, आशीष चतुर्वेदी bjp से, भरत मेघवाल जो है कांग्रेस से और नीरज हैं हमारे साथ स्टूडियो में। सबसे पहले अपने सहयोगी के पास चलते हैं। सुभाष, बताइए ऐसी क्या बात है जो कि सब लोग Banswara ही जा रहे हैं, ऐसा क्या है Banswara में?
Banswara में आदिवासी वोट बैंक है, जहाँ पर बांका जिला क्षेत्र है, जहाँ पर अस्सी फीसदी आबादी है और कई काफी समय से यहाँ पर वोट बैंक का जो आदिवासी है कांग्रेस का माना जाता था। लेकिन कुछ समय से यह वोट बैंक है वो भाजपा की तरफ क्या है, इसके चलते।
नहीं नहीं सुभाष, आपकी आवाज़ समझ में नहीं आ रही है, आपके आपके लाइन में गड़बड़ी है। नीरज, यही सवाल आपसे, क्या है Banswara में जिसको देखो वही Banswara जा रहा है, नेता भी तोड़ के लाए जा रहे हैं, राहुल गांधी भी पहुंच रहे हैं, घोषणाएं भी वही कर रहे हैं, क्या है Banswara में?
देखिए बाबा, ये Banswara जो क्षेत्र है ये दक्षिण Rajasthan में पड़ता है और आदि बाहु आदिवासी बाहुल्य ये जिला है। और Banswara केवल राजस्थान ही नहीं, राजस्थान, गुजरात और इधर मध्य प्रदेश, तो तीनों क्षेत्रों के पास में नजदीकी क्षेत्र पड़ता है। यहाँ के अगर धाम की बात करें, आदिवासी क्षेत्रों के तीर्थ स्थल जो है वो यहाँ पर पड़ते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार यहाँ दौरे करते रहे हैं। पिछले दिनों राहुल गांधी ने भी यहाँ बड़ी सभा की थी और एक बार फिर आए। तो लगातार आदिवासी जो बेल्ट है तीन चार राज्यों को प्रभावित करता है। और यहाँ प्रमुख जो तीर्थ धाम है, चाहे मानगढ़ धाम की बात करें, डूंगरपुर, Banswara जो पूरा बेल्ट है इसके अंदर, चाहे अन्य यहाँ पर आदिवासी, चाहे गोविंद गुरु की बात करें तो एक बड़े यहाँ पर आंदोलन हुए हैं जो आदिवासियों ने क्रांति में और आज़ादी के आंदोलन में भी भूमिका निभाई है। तो इन आदिवासी बेल्ट को पूरे राजस्थान के आदिवासियों को और साथ ही देश भर के आदिवासियों को यहाँ से मैसेज देने के लिए आज राहुल गांधी आए थे। और कहीं ना कहीं आदिवासी क्षेत्र के अंदर आदिवासी पार्टियां कुछ सक्रिय हो रही हैं, चाहे बीएपी की बात करें, बीटीपी यानी भारतीय Tribal पार्टी की बात करें, उनसे कहीं ना कहीं कांग्रेस को ये डर है या तो उनके साथ गठबंधन करना पड़ेगा या फिर bjp को यहाँ टक्कर देनी पड़ेगी, क्योंकि कांग्रेस के नेता महेंद्रजीत सिंह मालवीय जो कि विधायक रहते हुए और सीडब्ल्यूसी मेंबर होते हुए bjp के अंदर चले गए।
जी।
तो आज डोटासरा ने निशाना भी साधा है कि एक जाएगा हजार आएंगे, आदिवासियों के डीएनए में कांग्रेस पार्टी है, तो ये मैसेज देना पड़ा है उनको, वहां जाकर के कहना पड़ा है।
जी।
और राष्ट्रपति तक के लिए कहा कि राष्ट्रपति को राम मंदिर के कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया क्योंकि वो आदिवासी, यानी पूरे देश के आदिवासियों को एकजुट करने की कोशिश इस जगह के जरिए कांग्रेस पार्टी करती नजर आ रही।
जी। की जा रही है। बहुत है, बहुत अच्छा। आप तो नीरज ने बताया बांसवाड़ा क्यों इतना महत्वपूर्ण है। आशीष जी, आप आपके पास आता हूँ। बांसवाड़ा काफी महत्वपूर्ण है क्यों, यहाँ पे यही सवाल आपसे है। आपने कांग्रेस के एक बड़े नेता को तोड़ कर लिया है, वो भी, उनको भी टिकट भी दिया जाएगा। क्या जो आदिवासी वोट इतना महत्वपूर्ण है यहाँ पर bjp के लिए भी?
देखिए मनोरंजन जी, हमको ये समझना पड़ेगा जो आदिवासी के बेल्ट की बात कर रहे हैं, जैसा अभी बताया, बहुत अच्छे से समझाया गया है कि ये तीन राज्यों का यहाँ पे मिलन होता है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश। और ये वो इलाका है जिसपे कि कांग्रेस की सरकार बहुत लंबे समय तक राजस्थान में भी रही, बहुत लंबे समय तक केंद्र में भी रही, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया। मैं सुन रहा था, अभी आप बता रहे थे कि उन्होंने निशाना साधा कि राम मंदिर के उद्घाटन पे क्यों राष्ट्रपति महोदय को नहीं बुलाया गया। तो कांग्रेस को सर्वप्रथम तो ये बताना चाहिए कि 55 साल तक उनका देश में राज रहा, बहुत सारे राष्ट्रपति उन्होंने चुने, उन्होंने एक भी आदिवासी राष्ट्रपति क्यों नहीं चुना, इसका जवाब कांग्रेस को देना चाहिए। अगर हम मुद्दों की बात करें ना, तो राहुल गांधी जी क्या है, हमेशा ऐसे मुद्दे उठाते हैं। मैं देख रहा था आज उनके भाषण को सुन रहा था, तो वो बात कर रहे हैं पेपर लीक की बात कर रहे हैं। मनोरंजन जी, राजस्थान पूरे देश में पेपर लीक में कुख्यात राज्य रहा है। अभी मैं देख रहा था कि आप बता रहे थे कि ईडी कार्रवाई कर रही पेपर लीक को लेकर के। एसओजी ने कल परसों राजस्थान में बहुत बड़ी कार्रवाई की है, पंद्रह इंस्पेक्टर जो कि चयनित हो गए थे उनको पकड़ा है। तो ये जो अशोक गहलोत की कांग्रेस की सरकार थी, इसकी बहुत सारी विफलताएं मनोरंजन जी अगर हम बात करें तो अटाटूट भ्रष्टाचार इसमें था, पेपर लीक इसमें था, अवैध खनन इसमें था, सरकार चली गई, सरकार चली गई।
नहीं तो उसका नतीजा तो ये हुआ कि आज आपकी सरकार आ गई ना, उसका नतीजा ये हुआ अब आपकी सरकार है।
हाँ, तो ये अब पेपर लीक पे बात कर रहे हैं, राहुल गांधी जी आज पेपर लीक पे बात कर रहे हैं, राहुल गांधी जी जनगणना पे बात करते हैं, ओबीसी जनगणना पे बात करते हैं। उनको ये बताना चाहिए कि मंडल कमीशन की रिपोर्ट को क्यों इन्होंने 10 साल तक दबाए रखा, क्यों इन्होंने लागू नहीं की।
जी।
मतलब आपका 55 साल देश में राज रहा लेकिन आपने नहीं किया। फिर तीसरी घोषणा राहुल गांधी जी वहां पे करते हैं कि हम हर ग्रेजुएट को 1 लाख रुपए देंगे। अरे भाई, आपकी इतनी सरकारें रही, आपकी राजस्थान की सरकार ने कुछ नहीं किया।
और मनोरंजन जी, मैं आपका ध्यान 2019 में एक इन्होंने एक योजना प्रारंभ की थी, न्याय योजना, या आपको ध्यान हो कि हम घर, हम हर गरीब परिवार को 6000 रुपया महीना देंगे।
जी। जी।
देश की जनता बहुत समझदार है, उसको पता है कि ऐसा व्यक्ति कौन है जिसके वादों में दम है, जिसकी गारंटी पे लोग विश्वास करते हैं। मोदी जी जो कहते हैं जनता उनको सुनती है।
नहीं, गारंटियों का तो चलन हो गया ना, गारंटी अब तो अब तो गारंटी पे ही बात हो रही है ना।
नहीं नहीं गार, नहीं गारंटी मनोरंजन जी गारंटी गारंटी मनोरंजन जी गारंटी मनोरंजन।
एक प्रधानमंत्री की भी गारंटी है तो दूसरे भी देंगे। चुनाव का चुनाव का मौसम है। आशीष जी आपके पास आता हूँ, आपकी बात, आपकी, आपने अपनी बात रखी। सुभाष जी के पास एक बार फिर से बांसवाड़ा चलते हैं। सुभाष जी से हमें बताया गया कि संपर्क फिर से जुड़ गया। सुभाष जी, हम चर्चा कर रहे थे बांसवाड़ा इतना महत्वपूर्ण क्यों है, आप वहां पे ग्राउंड पे करें, रो, रोजाना जो है नेताओं के चक्कर वहां क्यों लग रहे हैं, आप ग्राउंड से बताइए।
मैं बता दूं कि बांसवाड़ा जिले की आबादी अस्सी फीसदी आबादी जनजातीय क्षेत्र की है और यह पहले कांग्रेस का एक बहुत बड़ा वोट बैंक था, लेकिन धीरे धीरे खिसक करके भाजपा की ओर आ रहा है। इसको देखकर जहां भाजपा इस वोट बैंक को बनाना चाहती है, वहीं कांग्रेस इस वोट बैंक को पुनः पाना चाहती है, जिसको लेकर ये आए दिन बड़े बड़े सभाएं हो रही हैं। और आज भी राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे की सभा हुई है, जिसमें उन्होंने भरोसे की गारंटी नई घोषणा की है। जैसे पांच गारंटी घोषणा की है, जिसमें तीस लाख लोगों युवाओं को रोजगार प्लस एमएसपी गारंटी कानून सही पांच गारंटी की घोषणा की है। अभी बताना चाहूँ कि दस अभी तारीख को सीपी जोशी जो राज्य भाजपा के नेता हैं वो भी यहाँ पे सभा करने वाले हैं और इसको लेकर पूरे जो क्षेत्र है उसे काफी बड़ी बड़ी सभा होने वाली है।
जरूर ठीक। तो आ, तो जाते जाते सुभाष जी ये भी बता दीजिए कांग्रेस से किसका नाम चल रहा है वहां पे और bjp का, bjp से किसका?
bjp के तो घोषणा हो चुकी है, जो कांग्रेस के नेता थे महेंद्र मालिया उसकी घोषणा हो चुकी है bjp से तो, और कांग्रेस की ओर से
चलिए उनको तो ले आए कांग्रेस से, अब कांग्रेस अब कांग्रेस किस पे दाव खेलेगी?
कांग्रेस की ओर से जो जो बांसवाड़ा विधायक है अर्जुन बापनिया उनका नाम चल रहा है, उनके बेटे जो उप जिला प्रमुख है विकास बापनिया उनका नाम चल रहा है।
चलिए सुभाष जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस, इस जानकारी के लिए। भरत जी आप क्या कहेंगे, अब आपके पास आते हैं कि ढेर सारे गारंटियों की तो घोषणा आपने कर दी, Banswara के चक्कर भी खूब जो है कांग्रेसी नेता लगा रहे हैं, बांसवाड़ा ही क्यों?
देखिए मनोरंजन सर, सबसे बड़ी चीज देखने की होगी कि आज राहुल गांधी जी ने जो 25 मिनट का भाषण दिया, उस भाषण में उनकी मैच्योरिटी देखिए। दो दिन पहले हमने देश के प्रधानमंत्री, हम सबके प्रधानमंत्री का भी भाषण बंगाल में भी सुना, तेलंगाना में भी सुना। एक और देश के प्रधानमंत्री है जो एक इमोशनल सिंपैथी कार्ड खेलने का प्रयास करते हैं, और एक और राहुल गांधी जी है जो बात करते हैं जातिगत जनगणना पर, जो बात करते हैं किसानों के एमएसपी पर। निश्चित तौर पर राजस्थान सरकार के अंतर्गत कुछ पेपर लीक हुआ और उस पर हमने कानून भी बनाया, लेकिन फिर भी राहुल गांधी जी ने बात की। ये वो व्यक्ति है जो जो मुद्दे हैं उन मुद्दों से भगते नहीं है प्रधानमंत्री की तरह, जिस तरीके से वो मणिपुर के मुद्दे पर भगे। रही बात बांसवाड़ा की, तो देखिए बांसवाड़ा में आदिवासी के बारे में बात करी। आशीष जी को ये समझना चाहिए कि देश के जो प्रथम नागरिक होते हैं, राष्ट्रपति होती है, उनकी कोई जाति विशेष नहीं होती, लेकिन वो इस बारे में कहा गया क्योंकि जब संसद का इनोग्रेशन हुआ, जब राम मंदिर का हुआ, तब जो देश के प्रथम नागरिक है, जो हमारे राष्ट्रपति है, उनको आपने बुलाया नहीं, उनको आपने निमंत्रण नहीं दिया। और एक चीज और क्लियर करिए कि राजीव गांधी जी ने पंचायती राज के अंदर महिलाओं को आरक्षण दिया था, जिसका परिणाम ये निकला कि द्रौपदी मुर्मू जी जो आज राष्ट्रपति है, वो सबसे पहले वहां पंचायत में सरपंच बनी थी। ये राजीव गांधी जी को श्रेय जाता है। बांसवाड़ा के अंदर आदिवासियों के बारे में जो बात कही, क्योंकि आज देश के अंदर जो एस सी एस टी को स्कॉलरशिप मिलती है वो स्कॉलरशिप बंद हो चुकी है। आज देश के अंदर जितने भी बड़े पद है, उन बड़े पदों के अंदर आप देखिए किसी भी तरह का इनको कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं मिल रहा।
बूंदी बूंदी में है,
और जिस तरीके से मनरेगा को हम लेकर आए थे, पिछले चार महीने से राजस्थान प्रदेश के अंदर मनरेगा का जो पैसा है तकरीबन 330 करोड़ के आसपास लगभग है शायद, वो पैसा आज भी नहीं दिया जा रहा है।
वर्चुअली।
जी जी
राजस्थान की कांग्रेस सरकार ने साढ़े तीन सौ करोड़ से ज्यादा का वहां विकास किया। भानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक घोषित करने के लिए बार बार माननीय अशोक गहलोत जी ने निवेदन किया प्रधानमंत्री जी से।
नहीं, ये बात तो सही है। मेरा सवाल आप भटक जाते हैं, मेरा सवाल बांसवाड़ा को लेकर था, लेकिन फिर से आता हूं आप आप सभी पे। मुझे कहा जा रहा है कि चीफ मिनिस्टर जो है वो एक वर्चुअली जो है बूंदी में संबोधित करें, जरा थोड़ी देर के लिए उनको सुनते हैं, फिर आप लोग के पास आता हूँ।
राजस्थान में भौगोलिक कारणों से पानी की कमी रही है, लेकिन यहाँ के लोगों ने इस चुनौती को सामना हार नहीं मानी, हर तरह से सामना किया। बूंदू बूंदी की बावड़ियाँ और झील ऐसे ही प्रयासों का परिणाम है जो सदियों से यहाँ के लोगों के अस्तित्व का आधार रही हैं। हमारे दूरदर्शी पूर्वजों ने परंपरागत जल स्रोतों का निर्माण कर जल संचय की अद्भुत परंपरा को जन्म दिया। उन्होंने रेगिस्तान की कठोर परिस्थितियों को मात देकर ऐसी संरचना बनाई जो आज भी जल संकट।
तो आप मुख्यमंत्री को सुन रहे थे, पानी की समस्या को हल करने पर बूंदी में जो है वर्चुअली जो है संबोधित कर रहे हैं, क्योंकि उनकी तबीयत थोड़ी नासाज है। तो हम चर्चा कर रहे थे बांसवाड़ा को लेकर के कि बांसवाड़ा में राहुल गांधी भी, प्रधानमंत्री भी जाते हैं उस क्षेत्र का। नीरज, तो ये बांसवाड़ा की लड़ाई जो है काफ़ी दिलचस्प हो गई, क्योंकि सबको यहाँ पे लग रहा है कि यहाँ पे कुछ ना कुछ किया जा सकता है। कांग्रेस को भी लगता है उनका परंपरागत सीट रही है उनका, तो वहाँ वहाँ के सबसे बड़े कद्दावर नेता को bjp अपने खेमे में ले ले गई। कांग्रेस फिर से प्रयास कर रही है, जैसा कि सुभाष मेहता ने कहा कि जो विधायक हैं वहाँ वो अपने बेटे के लिए टिकट चाह रहे हैं, तो मतलब लड़ाई है वहाँ पे।
देखिए, अर्जुन सिंह बामणिया जो है उनका नाम भी चल रहा है, उनके बेटे का नाम भी वहां चल रहा है। दूसरी ओर ये भी चर्चा है कि बीएपी जैसी पार्टी जो है इनसे गठबंधन कांग्रेस पार्टी का हो सकता है और उस सीट को कांग्रेस पार्टी छोड़ भी सकती है। लेकिन कोशिश पूरी है कि बांसवाड़ा डूंगरपुर जो क्षेत्र है यहाँ भारत आदिवासी पार्टी और साथ ही यहाँ पर यह भी कोशिश है कांग्रेस पार्टी की कि यहाँ पर मजबूत कोई कैंडिडेट है उसको खड़ा कर दिया जाए।
बीएपी मतलब भारतीय आदिवासी पार्टी, ठीक है,
जैसे आसपास के क्षेत्र हैं, उदयपुर से ताराचंद भगोरा का नाम भी निकल करके सामने आ रहा था। इसके साथ ही आसपास का जो Tribal बेल्ट है, यहाँ पर मजबूत कैंडिडेट कांग्रेस अपने दम पर उतार सके, इसकी रणनीति तैयार की जा रही है। इसके अलावा अगर बात करें तो अन्य बेल्टों की, अन्य बेल्टों के लिए भी कांग्रेस देख रही है। जैसे नागौर में पिछली बार bjp का आरएलपी से गठबंधन था, तो अब की बार उस क्षेत्र में आरएलपी से गठबंधन कांग्रेस पार्टी कर सकती है। चूरू के अंदर राहुल कस्बा जो है उनका टिकट कटने से नाराजगी है, सांसद मौजूदा सिटिंग सांसद है, वहां पर गठबंधन हो सकता है। तो आदिवासी बेल्ट और किसान, क्योंकि आज सभा में किसानों की बात भी करी है और एमएसपी की बात भी राहुल गांधी ने करी है, तो किसान और आदिवासी पर पूरा फोकस लेकर के कांग्रेस पार्टी चलना चाहती है ताकि जो परंपरागत वोट बैंक रहा था कांग्रेस पार्टी का वो कहीं जुड़ा रहे। तो इसी को लेकर के देश भर में एक स्ट्रेटेजी तैयार कांग्रेस पार्टी की ओर से की जा रही है और मैदान में उतरा जा रहा है।
जी जरूर
दूसरी ओर bjp भी अपनी एक मजबूत रणनीति के तहत चाहती है कि इन क्षेत्रों के अंदर अपना प्रभाव छोड़ा जा सके।
जरूर। आशीष जी आपके पास आऊंगा। सबसे सबसे एक बुनियादी सवाल ये है, आप 25 में 25 लगातार, मतलब 24 जीते थे, एक एक गठबंधन में जीते थे और हैट्रिक करने की तैयारी में और आपकी तैयारी भी है। क्या कहीं पे किसी बात की शंका है कि आपको इंपोर्ट करना पड़ रहा है लीडर दूसरी पार्टी से कि ये मजबूत लीडर है, यहाँ का चार बार का विधायक है, इसको इसको हमें लाना चाहिए? ये क्या नर्वसनेस है, क्या है ये, इसको थोड़ा एक्सप्लेन करें।
नहीं, ये नहीं, कोई नर्वसनेस नहीं है। मनोरंजन जी, भारतीय जनता पार्टी का स्पष्ट रूप से मानना है कि कोई भी अगर नेता, अगर वो नरेंद्र मोदी जी की नीतियों में विश्वास रखता है और उसको ऐसा लगता है कि भारत मोदी जी के नेतृत्व में सुदृढ़ हो रहा है, विकास कर रहा है, हम गरीब कल्याण की बहुत सारी योजनाएं चला रहे हैं, उसमें अगर वो सहभागी बनना चाहता है और भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा को आत्मसात करता है, तो हम इस तरह से नेता पूरे देश भर में ले रहे हैं। मनोरंजन जी, मैं लाइटर मोड में एक बात कहना चाहूंगा, आप सुभाष जी भी इस बात से इत्तेफाक रखेंगे कि Banswara सीट की जब कांग्रेस चर्चा कर रही थी तो कांग्रेस ने सिंगल पैनल में नाम दिया था महेंद्रजीत सिंह मालवीय का, जो कि सीडब्ल्यूसी के मेंबर भी रहे हैं, सिंगल नाम था उनका।
जी जी।
अब ये कांग्रेस को ये सोचना पड़ेगा कि क्या कारण हुआ, मतलब आपने ये तो सुना होगा कि किसी को टिकट नहीं मिला, उसने पार्टी छोड़ दी।
जी।
कांग्रेस देश में एक ऐसी पार्टी हो चुकी है मनोरंजन जी की जहां टिकट मिल रहा है और लोग पार्टी छोड़ रहे हैं कि आपने मेरा नाम सिंगल डाला है, मुझे टिकट दे रहे हैं, मैं पार्टी छोड़ रहा हूं। मैं दावे के साथ कहता हूं भारतीय जनता पार्टी तीसरी बार भी 25 की 25 सीटें जीतने जा रही है।
हम्म नहीं, फिर तो फिर तो आशीष जी नहीं, फिर
अगर कांग्रेस को ऐसा लगता है, नहीं नहीं मनोरंजन जी एक मिनट मेरी बात पूरी कर लें जी। मनोरंजन जी, कांग्रेस अपने सीनियर लीडर को लड़ाए, आप देखिए ये इनके सीनियर लीडर पार्टी छोड़ेंगे।
हाँ जी,
सीपी जोशी जी को इनको लड़ाना चाहिए जो पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे, स्पीकर रहे हैं, अशोक गहलोत जी को लड़ाना चाहिए, सचिन पायलट जी को लड़ाना चाहिए, इनके सारे बड़े नेता चुनाव लड़ने से मना कर चुके हैं।
नहीं, आप आपने आपने बात कही, आपने आप, आपने आपने बात कही, फिर पुराने गरे मुर्दे भी उठा निकालने पड़ेंगे मुझे, और इस पे मैं प्रोग्राम कर चुका हूँ, इसलिए मुझे मालूम है कि वहीं के आपके जो जिला अध्यक्ष हैं जो वो महेंद्रजीत सिंह मालवीय के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग कर चुके हैं। खैर, इस पे किसी दिन और बहस करेंगे। सिप्रा जी हमारे साथ जुड़ गए। सिप्रा जी, माफ़ी चाहता हूँ देर से आप जुड़ी हैं। हम यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं, बांसवाड़ा को समझने की कोशिश कर रहे हैं कि बांसवाड़ा में ऐसा है क्या कि प्रधानमंत्री भी जाते हैं, चार बार के विधायक को bjp में भी लाया जाता है, आज राहुल गांधी भी जाते हैं, तो क्या खासियत है बांसवाड़ा में कि सबके दौरे वहीं वहां जरूर जाना होता है, एक तीर्थ हो गया है चुनाव से पहले।
देखिए, बांसवाड़ा की जो सीट है वो आ, क्योंकि एससी ये Tribal बेल्ट है बांसवाड़ा की, और वहां पर अगर विधानसभा चुनाव में भी देखें तो चार सीटें कांग्रेस की आई, दो भाजपा की आई, और बीएपी का जो प्रभाव है, आदिवासी पार्टी जो पिछली बार बीटीपी थी और अब इस बार बीएपी मैदान में आई, तो उनका भी प्रभाव जो है वो पूरे आदिवासी क्षेत्र में है। और फोकस मुझे लगता है शायद इसलिए है क्योंकि देश भर में अगर हम लोकसभा सीटें एसटी की देखें तो करीब चौरासी सीटें जो है वो एसटी की है भारत भर में। तो जैसा कि हमने विधानसभा चुनाव के दौरान भी देखा था कि एक ट्रेंड जो है वो लगातार ये होता है चुनावों में अक्सर कि एक सीट के ए, एक साधे सब सधे वाली जो बात है कि एक सीट को साधने से जो पूरा एक तबका है जिसको कि आप टारगेट कर रहे हैं, बाकी के स्टेट्स में भी टारगेट कर रहे हैं, और चौरासी सीटें जो एसटी की जो टारगेट कर रहे हैं वो भी आपके फोकस में रहती हैं।
हम्म
तो ये जो पूरा आदिवासी बेल्ट है उसको लेकर चिंता भी है क्योंकि विधानसभा में उस तरह के फेवरेबल रिजल्ट नहीं माने जा सकते भाजपा के पक्ष में। तो वो जो पूरा इलाका है उसको, और ये जो इलाके है ना मनोरंजन जी, इसको इस तरह से भी देखना चाहिए कि जो Tribal बेल्ट है, राजस्थान ले, मध्य प्रदेश ले, उत्तरा, छत्तीसगढ़ ले, जी गुजरात ले, तो ये जो इलाके हैं यहाँ पर ये जो टीएसपी का जो क्षेत्र आता है, Tribal सब प्लान को लेकर यहाँ पर स्पेशल फोकस रहता है।
गुजरात। गुजरात
अगर हम भारतीय भारत सरकार की ओर से देखें तो बहुत सारा फंड डेवलपमेंट के लिए वहां पर जाता है। तो इसीलिए मुझे लगता है कि जहां पूंजी होगी वहां सबकी रुचि और बढ़ जाती है।
हम्म।
अब क्योंकि विकास की संभावना भी रहती है, लेकिन जो दूसरी संभावनाएं हैं वो भी शायद रहती हैं वहां पर। और अक्सर मैंने तो जाके देखा है, मैं आपको ग्राउंड की रियलिटी बता रही हूँ कि बारा है, बूंदी है, ये जो इलाके हैं यहाँ भी देखा मैंने कि ये जो टीएसपी वाले जो प्लान में इलाके आते हैं वहां पर बहुत अभी भी पीछे है इलाका, और जो करना भी चाहे, मैंने कुछ अधिकारियों को भी देखा कि वो करना भी चाहे तो जो है बहुत मुश्किल से खिसकती है वहां पर चीजें। तो एक तो फैक्टर मुझे लगता है कि यही है कि जो पूरी एक Tribal आबादी है उसको अपने हक में करने के लिए ये पूरा गेम प्लान है। और डेफिनेटली वो कॉन्फिडेंस अभी शायद भाजपा को नहीं है, तभी ये जो इधर उधर है कि वहां से आप पार्टी, दूसरी पार्टी के लोग आपके में शामिल हो रहे हैं, क्योंकि आपको अपनी टीम में जो अंदरूनी टकराव है, बिखराव है, उसको लेकर थोड़ी सी फिक्र तो है।
जी, बहुत बहुत अच्छे से समझाया शिप्रा जी, इसलिए मैं इंसिस्ट करता हूं कि आपको जब भी समय हो तो हमारे साथ जुड़िए, मुझे भी सीखने का मौका मिलता है आपसे। भरत के पास आना चाहूँगा। भरत, एक बात जो नीरज और शिप्रा जी ने समझाने की कोशिश की कि ये जगह क्यों महत्वपूर्ण है, लेकिन सवाल आपसे यही है कि आपका जो अपना कद्दावर नेता जो है वो पार्टी बदल लेता है, फिर आप कैंडिडेट ढूंढना शुरू करते हो, दिक्कत तो कांग्रेस की वहां पे आ जाती है, उसको कैसे कांग्रेस ओवरकम करेगी? जैसा आशीष जी ने मजाक में ही कह दिया कि नंबर वन एक ही नाम आपने भेजा था, वो भी वॉक ओवर लेके दूसरे दूसरी पार्टी में चला गया।
मनोरंजन जी, हमने तो केवल पैनल में नाम ही लिखा था। हमने देखा इस लोकसभा चुनाव में जिन लोगों को टिकट ही फाइनल हो गई थी वो ट्विटर पर लिख कर देते हैं कि हमें टिकट ही नहीं चाहिए, चाहे उपेंद्र रावत को ले लीजिए, पंकज सिंह को ले लीजिए, सिन्हा को ले लीजिए, गौतम गंभीर को ले लीजिए। तो इस पर क्या सवाल जवाब देंगे आशीष जी? रही बात दूसरी, तो देखिए आप 2014 से पहले तो कोई नेता नहीं गए भारतीय जनता पार्टी के पास, 2014 के बाद ही जाने का क्या मतलब होता है? प्राइमा फेसिया वो चीज दिखाता है कि ये लोग सत्ता के लिए लालायत है। रही बात कांग्रेस की, तो निश्चित तौर पर मालवीय जी को कांग्रेस ने प्रधान बनाया, विधायक बनाया, सीडब्ल्यूसी का मेंबर बनाया, लेकिन अब अगर कोई व्यक्ति अपनी मॉरलिटी को छोड़कर, अपनी ईमानदारी को छोड़कर, निष्ठा को छोड़कर किसी दूसरी पार्टी में जाता है और वहां जाकर ये कहता है कि भगवान श्री राम के नाम पर वोट मांगिए, शहरों में जाकर भगवान श्री राम के नाम पर जो वोट नहीं देगा उसको शब्द कहिए।
भरत, क्या क्या ये सीट भरत एक दूसरा एक सवाल है, क्या ये सीट गठबंधन में भी जा सकती है क्या, बीएपी को भी या?
देखिए उसका देखिए उसका फैसला केंद्रीय चुनाव समिति, प्रदेश के जो रणनीतिकार है, ये उनके ऊपर है। अगर उनको लगता है कि वहां बांसवाड़ा डूंगरपुर में बाप से जो भारतीय आदिवासी पार्टी है, राजकुमार रोत है, अगर वहां पे किसी तरह का कोई गठबंधन करने से कांग्रेस को फायदा होता है तो निश्चित तौर पर उस पर गठबंधन किया जाएगा।
जरूर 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 जरूर। नीरज, संक्षेप में बताइए आप, क्या आपको लगता है कि यदि कांग्रेस को कोई कोalition बनाना है, चूंकि आज राहुल गांधी वहां गए हैं इसलिए हम इस बात पे चर्चा भी कर रहे हैं, तो क्या ये सीट यदि गठबंधन को भी दिया जा सके, यदि आपको लगता है तो देना चाहिए?
देखिए, गंभीरता से कांग्रेस पार्टी विचार कर रही है। यहाँ पर मानशंकर निनामा सांसद रहे bjp के, साथ ही आपको बता दें रेशम मालवीय जो महेंद्रजीत सिंह मालवीय की पत्नी है, उन्होंने पिछली बार चुनाव लड़ा था। साथ ही यहाँ से कनकमल कटारा जो है वो भी 2019 के अंदर चुनाव लड़ करके आए। ताराचंद भगोरा यहाँ से चुनाव लड़ चुके, कनक कांतिलाल रोत जैसे कई नेता यहाँ से चुनाव लड़ चुके। कांग्रेस पार्टी ये चाहती है गठबंधन यहाँ पर किया जाए, लेकिन ऐसी पार्टी के साथ में किया जाए जिसका प्रत्याशी यहाँ पर जिताऊ हो। ऐसी स्थिति में यहाँ पर गठबंधन होगा, वरना अर्जुन बामणिया जैसे नेता हैं या उनके बेटे हैं या आदिवासी चेहरा, कोई भी कांग्रेस का आदिवासी चेहरा जो है यहाँ से खड़ा किया जा सकता है।
जरूर
अब इंडिया अलायंस जो चल रहा है उसको लेकर के बातचीत होगी तो सभी जगह के लिए बातचीत होगी। उसी को लेकर के पसोपेश की स्थिति है कि क्या राजस्थान में ये अलायंस जो है इंडिया गठबंधन ये होगा, क्योंकि क्योंकि कई नेता सचिन पायलट समेत कई नेता चाहते हैं कि खुद के दम पर चुनाव लड़े, गहलोत चाहते हैं कि गठबंधन हो, तो ये देखने वाली बात।
हो या नहीं? देखते हैं एक बार फिर से last word Shipra ji, last word आपसे। जिस ढंग से कांग्रेस जो है डेस्परेट होकर सीटें दे रही है, बांट रही है सहयोगी दलों को, जिस तरह से आम आदमी पार्टी को भी कंसीड किया उन्होंने, गुजरात से लेके हरियाणा में लेकर के, दिल्ली में लेकर के, क्या आपको लगता है कि कोई गठबंधन आपको दिखाई दे रहा है राजस्थान में भी?
हाँ, राजस्थान में इस सीट पर ये जो नीरज जी ने कहा बिल्कुल ठीक बात है कि आरएलपी और बीटी बीएपी जैसे पार्टीज हैं उनके साथ गठबंधन, और क्योंकि अब विनेबिलिटी देखनी है पार्टी को भी कि कहाँ पर जीत की संभावनाएं किसके होने से, और भारत की यही एक विविधता और अलग-अलग नेचर जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज का है कि उसको एक पैमाने पर नहीं माप सकते हैं आप, तो हर कॉन्स्टिट्यूएंसी का गणित जो है वो अलग होगा। तो इंडिया गठबंधन जिस तरह से मेरे ख्याल में एक एग्रेसिव कैंपेन चला रखी है, उस तरह से देखिए कुछ ही दिनों में ये माहौल तो बदला है। बहुत लोगों से जब बात होती है तो जो एक गणित पहले कही जा रही थी कि नहीं 25 की 25 सीटें जो हैं वो बहुत कंफर्टेबली, मैंने भी कई बार बल्कि डिबेट में कहा कि बहुत कंफर्टेबल लग रहा है, लेकिन अब लग रहा है कि मुकाबले में कांग्रेस खड़ी होगी, क्योंकि एक एक सीट कम से कम 3-4 सीटें ऐसी हैं जहां पर मुकाबला कड़ा होगा।
कहा है, कहा है, कहा है आपने?
तो कांग्रेस की जब तक लिस्ट नहीं आ जाती तब तक थोड़ा सा कहना मुश्किल है, लेकिन मुझे लगता है कि अच्छा मुकाबला।
तब तक चलिए, आज ही आज ही आज ही बैठक है कांग्रेस की। आशीष जी तीस सेकंड है हमारे पास, पच्चीस में पच्चीस या पच्चीस में, में है फाइट।
देखिए मनोरंजन जी, नहीं, 25 की 25 सीटें आएंगी।
जरिए
हमने पिछली बार 2019 के चुनाव में अट्ठावन परसेंट वोट भारतीय जनता पार्टी को मिला था, दो परसेंट से ज्यादा नागौर में हमारी पार्टी को मिला था। तो भारतीय जनता पार्टी गठबंधन को 60 परसेंट से ज्यादा राजस्थान में वोट मिला था। तो कांग्रेस और अन्य दल अगर मिल भी जाते हैं तब भी आप मान के चलिए राजस्थान में हम 25 की 25 सीटें जीतने जा रहे हैं।
चलिए चलिए ठीक है आशीष जी, भरत तीस सेकंड। आज शाम, आज सीईसी की बैठक है, लिस्ट आ रही है।
नहीं, निश्चित तौर पर देखिए संभावनाएं पूरी है आज लिस्ट आने की, और मैं भी शिप्रा जी की बात से पूर्णतः सहमत हूं कि भारतीय जनता पार्टी जो 25 की हैट्रिक की बात कर रही है वो इस बार राजस्थान में नहीं होने वाली है।
चलिए चलिए, बस बस इतना ही, इतना इतना ही वक्त है। आप सबको उम्मीद रहती है जो जो भी प्रवक्ता आते हैं, लेकिन शिप्रा जी आप जुड़ी, माफी चाहता हूं देर से जुड़ी, लेकिन बहुत अच्छा लगा। नीरज आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आशीष जी एंड भरत आप, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज इतना ही, और आज के मुद्दा में मनोरंजन भारती को इजाजत दीजिए, कहीं जाइएगा नहीं। NDTV Rajasthan पे खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।